दोस्तो वोडाफोन ने लॉंच कर दी है अपने तीन नए प्लान साथ में बहुत ही कमाल का प्लान लॉंच किया गया है और इसी के साथ एटल की तरब से भी काफी बड़ी न्यूज आप लोगों के लिए निकल कर आ रही है तो सारी जो अपडेट है जियो एटल आइडिया व पीचे कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके बताइए साथ में अपने हमारे चैनल को अभी दख सब्स्राइब नहीं किया है तो और ऐसे टेलकॉम अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को अभी सब्स्राइब कर लीजे साइड में जो बैल आइकन आता है उसको भी आप लोग जरू 9 रुपय में आपको 90 days की validity BSL provide कर रहा है बात करें यहाँ पर benefits की तो आपको यहाँ पर 5 GB data मिलेगा और callings की बात करें तो रोजाना आपको 200 minute की calling है दोस्तों वो यहाँ पर मिलेगी यहाँ पर मैं आपको बदा दूँ जो data benefit होगा और जो calling benefit होगा दोस्तों वो आपको केवल 20 दिनों के लिए 20 days के लिए जबकि जो validity आपके होगी वो यहाँ पर 90 days की होने वाली है तो यह नया प्लान BSL के द्वारा उपलब्द कराया गया है कैसा लगा BSL का यह प्लान आप लोग नीचे comment section में comment करके जरूर से बताना दोस्तों second जो update आता है वो Vodafone idea की तरफ से आ रहा है कि उन्होंने आज 3 नए unlimited plan launch किया है पहला जो plan है दोस्तों वो यहाँ पर 139 रुपे वाला है इसना आपको 2 GB data मिलेगा और यहाँ पर आपको unlimited voice calling मिल जाएंगी साथ में आपको 300 SMS मिल जाएंगी 14 दिनों के लिए 139 रुपे वाले plan में आपको जो है आपको 14 दिनों की validity मिलेगी वैसे 149 रुपे वाला plan पहले से उपलब्द है जो कि यहाँ पर करीबन 200 रुपे ज्यादा में आता है और उसमें आपको 28 दिनों की validity के लिए सेम benefit यहाँ पर मिलता है तो केवल 200 रुपे कम में आपको यह आदे benefit दिये जा रहे है यानि की plan कुछ महंगा है आपर रखगा है 119 रुपे वाला अगला plan इनोंने आज आज आउलेवल करा है इसमें आपको रोजाना 1 GB data मिलेगा unlimited voice calling मिल जाएंगी आपको 100 SMS मिल जाएगा और यहाँ पर validity की बात करें तो इसमें आपको 21 days की validity मिलेगी next जो plan है दोस्तों वो 269 रुपीज वाला इसमें आपको जो data मिलेगा वो cable charging भी data मिलेगा आपको daily data नहीं मिलेगा unlimited voice calling यहाँ पर आपको मिल जाएंगी 600 SMS मिलेगे plan की validity होगी दोस्तों वो यहाँ पर 56 days की होगी साथ में उन्होंने एक हैंपर 39 रुपीज वाला plan भी उपलब्द कराया लेकिन जोस्तों यह कुछ selected user को ही मिल रहा है तो इसमें आपको 100 MB data मिल जाता है 2.5 पैसे की साफ़को जो है उसकी तो वो यहाँ पर ATL की दर्प से आ रहे हो जो की काफी कमाल की नूज है ATL के लिए आप लोगों को बता है जियो ने अभी जो IOC चार्ज लेना स्टार्ट किया था वो जो अक्टूबर मन्त था 2019 का दूस्तों तब से लेना स्टार्ट किया था तो उस समय से यान की October और November में ATL को बहुत ज़्यादा benefit यहाँ पर हुआ है क्योंकि उनके पास काफी ज़्यादा subscriber आए बात करे October मन्त की तो ATL ने बताया कि उनके पास October मन्त में करीबन 5 million 4G subscriber आए हैं जबकि November मन्त में उनके पास 7 million 4G subscriber आए यानि कि दो मन्त के अंदर-अंदर ATL ने जो है करीबन 12 million 4G subscriber add कर लिए अपने network पर और बताया जा रहा है कि इस से पहले जो average यहाँ पर था पर मन्त subscriber add करने का ATL का दो तो वो केवल 1.5 million पर मन्त का था यानि कि जियो के IOC charge लेने के बाद में काफी जादा लोग जो है ATL में आये वैसे अगर BSN का भी 4G network होता तो मेरी साब से इस समय BSN के पास बहुत जादा subscriber जाते इन सभी operators से ATL को यहाँ पर जियो के IOC charge की वज़े से काफी जादा नई subscriber मिलें दोस्तों जो अगला date आता है वो भी ATL की तरब से आ रहा है ATL की Wi-Fi कॉलिंग को लेकर आप लोगों को बादा है ATL की जो Wi-Fi कॉलिंग थी वो अभी दिल्ली और NCR में उपलब्द कराई गई थी लेकिन दोस्तों अब यह कुछ और सीडीज के अंदर अवलेबल हो गई यह साथ में 6 नए और स्मार्टवन जो ATL की Wi-Fi कॉलिंग है फिलाल उसको सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया है जिसमें Samsung Galaxy S10, S10+, S10e है साथ में OnePlus 6 और 60 है वो भी आपर सामिल किया गया और Samsung Galaxy M20 है दोस्तों वो भी आपर सामिल किया गया है और यहाँ पर ATL की Wi-Fi कॉलिंग को लेकर एक और अपडेट है कि जो ATL की Wi-Fi कॉलिंग थी अभी तक वो ATL की Broadband ATL Extreme के दुआरा काम कर रही थी लेकिन दोस्तों आप यहाँ पर वताया जाया रहा है कि किसी भी Broadband पर ATL की Wi-Fi कॉलिंग वो यहाँ पर काम कर रहे है यानि कि आपको ATL Broadband की आवसकता नहीं रहेगी अगर आपके पास कोई भी Broadband connection है कोई भी Wi-Fi connection है तब भी आप ATL की Wi-Fi कॉलिंग का यूज कर सकते हैं तो यह काफ अच्छा step यहाँ पर ATL की दुआरा लिया गया है कि किसी भी Wi-Fi network के जरीए आप जो है कॉल कर पाओगे दोस्तो नेक्स जो अपडेट आता है वो Vodafone Idea की दरब से आ रहा है जो कि काफी अच्छी न्यूज आप लोगों के लिए होने वाली है कि Vodafone Idea ने दोस्तो पंजाब के कुछ सहरों के अंदर जो यहाँ पर Angel Store है दोस्तो वो यहाँ पर स्थापित किया है और Angel Store सिर्फ महिलाओं के लिए बनाए गए जहाँ पर जो Women's है दोस्तो वो जा सकती है अपना रंबर रिचार्ज करा सकती है या उन्हें और कुछ सर्विस वहाँ पर चाहिए MNP वगराना है या अपनी SIM जो है अपग्रेट करानी है तो वो सारे काम वहाँ पर वो करा सकती है और अपना नंबर वहाँ पर शियर कर सकती है कि सारे के सारे जो Angel Store पर Employee होंगे दोस्तो वो केवल Women's ही होंगी तो ये काफ़ी अच्छा स्टैप यहाँ पर Vodafone Idea के द्वारा लिया गया है दोस्तो नेक्स जो अपडेट आ रहा है वो ATL की तरब से आ रहा है ATL ने जो करना टक है दोस्तो वहाँ पर अपनी 3G सर्विसेज को सट डाउन कर दिया है तो दोस्तो ये कुछ आज बड़ी न्यूस आप लोगों के लिए टेलको मिंदस्ती से निकल कर आई थी आप लोग बदाना कि आप कौन सा उपरेटर यूज कर रहे हैं ATL, आइडिया, Vodafone, या रिलाइंस जियो और आज की सबसे जो बेस्ट न्यूस थी दोस्तो वो आप लोगों को कौन से लगी नीचे कमेंट सेक्सिन में कमेंट करके जरूर से बताना